पाकिस्तान के साथ संदिक्द गती विदियो में शामिल होने के आरोप में पुलिस ने विशेश कारिय बल एसोजी की साथ गुरुवार को कठवा में एक व्यक्ति को सामबा के गाहों से गिरफतार किया है तिलहाल उसे लखनपुर ठाने में पूच साच की जा रही है विभाग ये सूत्रों का कहना है कि कठवा के चक देविया केडिया निवासी रुकम दीन काफी समय से सुरक्ष एजन्सियों के रडार्ब पर था सुरच्छे एजन्सियों का आशंका है कि रुकमदीन ने कुछ समय पहले गोपनिय दस्तवेजवा कुछ मोबाइल सिम सीमा पार बैटे संदिग्दों को सौपे थे इन सिम को वहाँ चालू कर खूपया जानकारियों का आदान प्रदान किया गया बताया जा रहा है कि इसी सिलसले में गुरुवार को एसोजी ने उस सांबा के एक गाउं से उठाया और कठवा पुलिस के हवाले कर दिया आरोपी पर लखुनपुर ठाना में विभिन धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है पुलिस ने आरोपी के घर को भी खंगाला है हालांकि इस मामले में कठवा पुलिस ने अभी बयान जारी नहीं किया है सेने से जुड़े सूत्रों का कहना है कि उस आरोपी के इस्टार पाकिस्तान से जुड़े है फिलहाल उसके खिलाफ एक सुबीस भी एक सुटतेईस आईटी सी आईटी एक्ट कि धारा पैंसट छियासट सी छियासट एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया है वहीं SSP कठवा शिवदीव सिंग जम्वाल का कहना है कि आरोपी को गिरफ्तार किया गया है उसका पाकिस्तानी कनेक्शन है या नहीं इस पर अभी कुछ नहीं कहा जा सकता